Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिसकस करेंगे Assessment Worksheet No. 12 for Class 9 विशे सामाजिक विज्ञान है और ये वक्षिट आपके लिए 11th of January 2022 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो वक्षिट है students उसमें आपको स्तुरूत अधारित जो है प्रेशन दिये गए हैं जिसमें आपको एक यहाँ पर जो है paragraph दिया गया है जिसको पढ़के कुछ questions के आंसर आपको करने है सो वक्षिट चू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की notification वो समय से मिल जाए सो देखे क्या दिया गया है आज की वक्षिट में उतरी भारत में सीठ रितू मध्य नवंबर से आरंब होकर कब तक चलती है फरवरी तक रहती है प्रत्वी भारत के उतरी भाग में दिसंबर एम जन्मरी सबसे ठंडे महिने होते हैं तापमान दक्षिन से उत्तर की ओर क्या होता है बढ़ने पर गढ़ता रहता है जैसे जैसे हम पाड़ो की तरफ चाते हैं तो तापमान जो है वो गटता है पूरी तरफ पर चेननी का ओसत तापमान जो है 24 डिगरी से 25 डिगरी सेलसियस के बीच होता है जबकि उतरी मैदान में यह है 10 डिगरी से 15 डिगरी सेलसियस के बीच होता है दिन गरम और राते ठंड होती है उत्तर में तुशारा पात जो है वो सामानने है ठीक है यहाँ पर पाला पड़ता है और हिमाले के उपरी ढालों पर हिमपात होता है यारी हिमाले की तरफ जाते हैं तो स्नोफोल होने लगता है इस रितु में देश में उत्तर पुर्वी व्यापारिक पावने प्रभा इन पवनों के कान कुछ मात्रा में वर्षा कहां पर होती है तमिल लाडू के तट पर होती है किसके कान उत्तर पुर्विवा पर एक पवनों के दारा क्योंकि यहां पवने समुंदर से स्थलकी और बहती हैं देश के उत्री भाग में कमजोर उचदाब का छेतर बन जाता है ज और पावनेश्थिल और परिवर्दित होती है तो इसके बारे में ऑल्लरी डिटेल हम जब वक्षीट हमने की थी तब हम अल्लरी डिटेल इसके बारे में पढ़ चुके हैं अब हम इसके कुशन आंसर करेंगे पहला जो प्रश्न है भारत में C. Tritoo का काल है तो भारत में C. Tritoo का काल कौन सा है हमने जस्ट अभी पढ़ा option आपको दिये गए है मार्च से मध्य मई का महिना ठिक है B. दिया गया है मध्य सितंबर से मध्य नमबर C. दिया गया है मध्य नमबर से फरवरी का और जून से स्टंबर का महिना तो सही आंसर क्या रहेगा C. जो है इसका राइट आंसर रहेगा मध्य नमबर से फरवरी का प्रेशन दो है भारत में C. Tritoo में उत्तर पुर्वी व्यापारिक पवने प्रवाहित होती है तो शीत रितु में तमिलाडू के तडपर वर्षा होती है तो तमिलाडू के तडपर वर्षा जो है किस पवन के कारण होती है नेक्स देखिए question number four है निमलिकित में से कौन सी भारत में C. Tritoo की विशेश्चताएं है C. Tritoo में क्या होता है तापमानादरता कम होती है बिलकुल होती है, दक्षिन से उत्तर के और बढ़ने पर तापान गटता है, बिलकुल ठीक है, साफ आसमान रहता है, बिलकुल ठीक है, तो इसमें सही आंसर आपका उपरोगत सभी हो जाएगा, ठीक है, डी जो है आपका राइट आंसर इसमें हो जाएगा, तो यहाँ से अप आपका चार नंबर का कोशन रहेगा जो थोड़ा सा आपको explain करके लिखना है तो आए बच्चों इनको discuss करेंगे प्रशन पांच है कोलखोज क्या था तो कोलखोज क्या था सोवियत संग में एक प्रकार की सामुहे क्रिसी प्रणाली के खेतों को क्या कहा जाता था कोलखोज कह लिखे तो जो दो वैश्विक प्रभाव थे रूशी करांती के वो रहेंगे रूशी करांती के काण विश्व भर में मजदूर और कामगार वर्ग के संगठनों ने जोर पकड़ा दूसरा है सामराजवाद कमजोर हुआ दोस में क्या हुआ था सामराजवाद जो है वो सहर जगे कमजोर हो गया था और सोवियत संग ने समाजवाद को एक नया वैश्विक चहरा जो है वीश्व स्तरपर प्रदान किया था रूसी क्रांती के द्वारा नेक्स देखिए प्रशन साथ है फेरेल का नियम समझाईए तो फेरेल का नियम क्या था इस नियम के अनूसार दरातल पर मुख्य रूप से चलने वारी सबी हवाएं प्रित्वी की गती के कारण ठीक है उत्री गोलार्द में दाहिनी और दक्षनी गोलार्द में क्या हो जाती है बाई और मुड जाती है तो उत्री गुलार्द में ये जो इस तरह से है तो दाहिनी और मुड़ जाएंगी और दक्षनी गुलार्द में ये स्तरह से क्या होगा बाई और जो है ये मुड़ जाती है ठिक है तो ये क्या था फेरेल का नियम था प्रेशन आठ है लेनिन की एप्रेल थिसिस का वर्णन कीजिए तो लेनिन की एप्रेल थिसिस क्या थी एप्रेल 1917 में बोल्शेविक नेता ब्लादिमिर लेनिन अपनी निर्वासन से रूस लॉट आए उन्होंने गोशना की कि युद को समाप्त किया जाना चाहिए किसानों को भूमी जो है वो हस्तांतरित करनी चाहिए और बैंकों का क्या करना चाहिए राष्ट्रिय करन किया जाना चाहिए तो ये तीन जो है डिमांड थी तीन मांगे थी जिनको लेनिन के एप्रेल थिसिस के रूप में जाना जाता है ठीक है नेक्स देखिए प्रशन नो ह प्रतम विश्व युद्ध में शामिल मुख्य देश कौन से थे, तो प्रतम विश्व युद्ध विश्व मित्र राश्ट्रो और धूरी राश्ट्रो दो खेमों में बट गए थे, ठीक है, जिसमें मित्र राश्ट्रो का नेतरताव किस ने किया, इंग्लेंड, जापान, किसी स्थान की जलवाईउ को प्रभावित करने वाले की नहीं चार कारकों का वर्णन कीजी। तो कौन-कौन से कारक हैं, किसी स्थान या प्रदेश की जलवाईउ को निमलिखित कारक प्रभावित करते हैं, तो आपको थोड़ा सा इसका explain भी करना है विश्वत विरत से दूरी तो विश्वत विरत के निकटवर्ती स्थान दूरत स्थानों के अपेक्षा क्या होते हैं अधिक गरम होते हैं क्योंकि विश्वत विरत पर सुरिय की करने सीधी पड़ती है इसलिए महाँ पर जलवाईू ज़ो है वो ज़्यादा गरम रहती है दूसरा है समुदर तल से उंचाई तो परवतों पर मैदानों के अपेक्षा अधिक ठंड रहती है सिमला अधिक उचाई परस्तित होने के काण ही जालंदर की अपिक्षा क्या है अधिक ठंडा है तीसरा है समुंदर से दूरी तो पानी जो है वो गर्मी का कूचालक है अर्थार्थ यह बहुत देर में गरम होता है और बहुत देर में ठंडा होता है समुंदर के इसमकारी प्रभाव के कांड तठके निकट के स्थानों का ताप परीसर कम और आदरता जो है वो क्या रहती है अधिक रहती है ठीक है जो समुंदर के पास होती है स्थान वहाँ पर गर्मी जो है वो बहुत ज्यादा गर्मी या बहुत ज्यादा सर्दी नहीं होती ठीक है आदरता कम रहती है उसके बाद देखिए प्रचलित पावनों का सवरूप तो समुंदर की और से आने वाले पावने नमी से युक्त होती है और वे अपने मार्ग में पढ़ने वाले छेतरों में क्या करती है वर्शा करती है तो यह चार पॉइंट जो है आप यहाँ प सब्सक्राइब कर लीजे तो थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वरक्षीट के साथ टेक केर बाई बाई